तो बच्चों आज हम डिस्कस करेंगे worksheet number 74 math class ninth, जो कि आपको 21 जनवरी को प्रोवाइड किया जा रहा है। टॉपिक है रचनाएं, जिसमें हम पार्ट फोर भाग चार के बारे में पढ़ेंगे और इम्पोर्टेंट वर्कशीट है, इसमें से पेपर में ज़रूर आना है। पिछली वर्कशीट भी देखकर समझ सकते हो, इसलिए मैंने अच्छे से प्रकार पेंसिल रबड़ का इस्तेमाल करके बताया है ताकि एक ही बार में समझ में आ जाए। इस वर्कशीट में दो क्वेश्चन है, दो कंडीशन पर, और कंडीशन इसमें लिखी हुई है, ये भी आप समझ सकते हो। नहीं समझना है तो मैं लाइव समझा रहा हूँ, यहाँ पर भी आप समझोगे समझ में आ जाएगा अच्छे से। एग्जाम्पल जब दो क्वेश्चन करेंगे अभ्यास प्रश्न के तो ये भी अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, त्रिभुज पी के आर की रचना करना है, सेकंड में ए बी सी की रचना करना है। तो समझाते हैं पटरी प्रकार की सहायता से, ध्यान से समझना, वीडियो थोड़ी लंबी है बट बिना स्किप किए हुए देखना ताकि सारी प्रॉब्लम एक ही बार में सॉल्व हो जाए, कोई डाउट ना रहे। तो स्टार्ट करते हैं। तो बच्चों क्वेश्चन वन में दे रखा है क्यू आर छः सेंटीमीटर, एंगल क्यू साठ, P R minus P Q बराबर दो सेंटीमीटर। तो एक चीज़ आपको ये ध्यान में रखना है, इस वर्कशीट में दो रूल थे। जैसे कि मान लो हमने त्रिभुज की रचना किया, त्रिभुज का नाम है P Q R, P Q R. अगर मान लो पी आर भुजा बड़ी है, ये पी आर भुजा बड़ी है, तो हमें इस साइड को बढ़ाकर चाप जो दो सेंटीमीटर का डिफरेंस है नीचे लगाना है। और अगर मान लो ये पी क्यू भुजा बड़ी है, पी क्यू बड़ी है, तो हमें चाप ऊपर की साइड लगाना है। बस ये चीज़ ध्यान में रखना। अगर ये भुजा बड़ी है तो इस लाइन को बढ़ाकर चाप नीचे लगाएंगे, अगर ये भुजा बड़ी है पी क्यू तो चाप ऊपर लगाएंगे। तो इसमें ये भुजा पी आर बड़ी होगी तो हमको चाप नीचे लगाना, बस ये चीज़ ध्यान में रखना। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या करना है आपको, क्यू आर छः सेंटीमीटर की एक रेखा खींचना है। तो देखो ध्यान से, छः सेंटीमीटर की एक रेखा खींच रहे हैं क्यू आर, ठीक है ना, स्केल से अच्छे से नाप कर खींचना। तो जीरो से छः, ठीक है, ये कितने सेंटीमीटर की है, छः सेंटीमीटर की। इसका नाम दे दिया क्यू आर छः सेंटीमीटर है। अब क्यू पर साठ डिग्री का कोण बनाना है। तो देखो हम प्रकार से भी बना सकते हैं, प्रकार से भी बना सकते हैं क्यू पर, लेकिन प्रकार से बनाएंगे काट पीट ज़्यादा हो जाएगी, आगे हमें चाप लगाने में दिक्कत होगी, दिखेगा नहीं। तो आप डी से बना लेना, ठीक है ना, डी से। तो डी से बना रहे हैं साठ डिग्री, ये है हमारा, ठीक है, पॉइंट रख दिया, साठ डिग्री का बना रहे हैं। अब क्यू से मिलाओ इस बिंदु को, नीचे की तरफ थोड़ा बढ़ा देना, ठीक है, नीचे की तरफ। इसका मैंने नाम दे दिया, ये हमारा एक्स हो गया और ये वाई हो गया, ठीक है। अब दो सेंटीमीटर की दूरी लो, क्योंकि P R minus P Q दे रखा है दो सेंटीमीटर, तो दो सेंटीमीटर की दूरी लो। ये दो सेंटीमीटर की दूरी ले लिया। अब ये वाली भुजा जो बनेगी बड़ी है, अभी मैंने समझाया, तो चाप नीचे लगाएंगे, ठीक है ना, चाप नीचे लगाना, क्यू को केंद्र मानो, क्यू पर रखना है आपको नोक, ठीक है ना। एक चाप नीचे की साइड लगाओ, वो भी कितने सेंटीमीटर की दूरी से, दो सेंटीमीटर की दूरी से, ना ज़्यादा ना कम, दो सेंटीमीटर की दूरी से ध्यान रखना। इसका नाम दे दिया डी, जहाँ पर काटा क्या नाम दे दिया डी। डी को क्या करो बच्चों, आर से मिला दो, डी को आर से मिला दो, ठीक है। देखो घुमा ले रहे हैं, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। डी को आर से मिला रहे हैं, इस डी को आर से मिला रहे हैं, आर से मिला दिया। अब क्या करना है, इसी डी आर का मैं लंब समद्विभाजक करना है, तो आधे से अधिक दूरी की त्रिज्या ले लो, आधे से अधिक दूरी की त्रिज्या ले लो, आर और डी से थोड़ा कम, थोड़ा कम, ठीक है ना, कम ले लिया, देख लो थोड़ा कम किया है। एक चाप कहाँ लगाओगे, ऊपर, तो एक मिनट थोड़ा और नीचे कर लो, आधे से ज़्यादा दूरी लो, ठीक है ना, चाप बाहर ना जाए, लाइन पे ना काटे इसीलिए, ठीक है। आधे से ज़्यादा दूरी लिया है, आधे से ज़्यादा देख लो। एक चाप ये लगा दिया, एक चाप इधर नीचे लगा दिया। अब क्या करना है, दूरी वही है, केंद्र डी को मानो, यानी नोक को डी पर रखो, ठीक है। एक चाप ये काटा लगा दिया, एक चाप इधर, तो उधर वाला काट नहीं रहा है तो कोई बात नहीं, कंफ्यूज मत होना, दूरी वही रहेगी। फिर से आर पर रख लो और आर पर रखने के बाद इस चाप को थोड़ा बढ़ा दो, ठीक है। यहाँ पर काट रहा है, इस चाप से कोई मतलब नहीं। अब ये तो पेन से बन गया, फिलहाल हम मिटा सकते नहीं, पर आप मिटा देना, ठीक है। फिर क्या करना, इन दोनों से मतलब है, इसको मिला दो, ठीक है, इसको मिला दो। जब मिलाओगे तो एक दूसरे को इस प्रकार काटेगा, ठीक है। अब देखो इसने क्यों, यहाँ से देखो एक्स वाई रेखा को जहाँ पर काटा, इसका नाम रख दो पी, क्या रखोगे, पी, ठीक है। इसी पी को आर से मिला दो, ये लाइन फालतू में खींच गई, इसको मिटा देना, ध्यान रखना, ठीक है, तुम मत बनाना। पी को आर से मिलाओ, तो पी को आर से मिला दिया, ठीक है। यही त्रिभुज हमको बनाना था। ये कितने डिग्री का बनाए थे, यहाँ पर साठ था ये, ठीक है, लिख दो साठ डिग्री, क्यों जो था साठ डिग्री था। अब यहाँ पर आपको ये लाइन मिटाना है, ये लाइन फालतू में <clears throat> ये लाइन फालतू में खींच उठी है, अब पेन से मैं बना रखा हूँ इसीलिए मिट नहीं सकता, तो आप मिटा देना। अब इसकी दूरी नाप लो, <clears throat> कितनी है ये, पी क्यू, देखो <clears throat> पी क्यू कितना है हमारा थ्री सेंटीमीटर, पी क्यू कितना निकल रहा है थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। और पी आर पाँच सेंटीमीटर, तो पी आर देखो ये वाली बड़ी निकली ना, मैंने बोला इसलिए नीचे चाप लगेगा। पी आर पाँच है, तो इस पाँच में से जब हम minus P Q, P Q हमारा तीन है, तीन करेंगे तो बराबर कितना निकलेगा दो सेंटीमीटर। और ये तालमेल फिट होना चाहिए तभी समझ लेना राइट है, नहीं समझ लेना रॉन्ग है, ठीक है। ये आंसर वन हो गया, ऐसे ही आपको बनाना है। ये चाप ज़रूर मिटा देना, इस चाप की ज़रूरत नहीं, हमने पेन से बनाया इसीलिए ये नहीं मिटा, ठीक है। तो ये ध्यान में रखना, इस प्रकार आपको बनाना है, ठीक है। ये आंसर नंबर वन हो गया। अब देखते हैं आंसर नंबर टू, ठीक है। अच्छे समझ में आ गया। आंसर नंबर टू देखते हैं अब, ठीक है। आंसर नंबर टू देखते हैं, आप ऐसे ही बनाना। इस चाप को ज़रूर मिटा देना, ध्यान रखना, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, ठीक है। आंसर नंबर टू देखो, आंसर टू इसमें क्या दिया, बी सी तीन सेंटीमीटर, एंगल बी पैंतालीस, A B minus A C दो सेंटीमीटर। तो अगर हम त्रिभुज ए बी सी बनाएंगे, A B C, A B C, तो इसमें ए बी भुजा बड़ी निकलेगी। जब ये भुजा बड़ी निकलती है तो हम चाप को जो दो सेंटीमीटर का अंतर है ऊपर लगाएंगे, ध्यान में रखना, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको बी सी तीन सेंटीमीटर खींचना है, तो स्केल से खींचो तीन सेंटीमीटर बी सी, ठीक है, तीन सेंटीमीटर बी सी, ठीक है, तीन सेंटीमीटर, ठीक है, बी सी हो गया, बी सी, ठीक है, तीन सेंटीमीटर। अब बी पर पैंतालीस अंश बनाना है, एंगल बी फोर्टी फाइव। तो प्रकार का इस्तेमाल मत करना, डी से बनाना, क्योंकि काट पीट नहीं, फिर काट पीट ज़्यादा हो जाएगी। तो पैंतालीस, चालीस, ये पाँच, पैंतालीस, ठीक है। अब बी से मिला दो इसको, थोड़ी रेखा लंबी खींचना, ठीक है, बी से मिलाना है।
ठीक है, कितने का ये? पैंतालीस का है। इसको मान लो हमारा एक्स है, अभी मत लिखो, बढ़ाना पड़ सकता है आगे। ठीक है, अब दो centimetre A B minus A C दो सेंटीमीटर दिया हुआ है। ठीक है, तो दो सेंटीमीटर की दूरी लो, दो सेंटीमीटर। ठीक है, केंद्र किसको मानोगे? बी को। चाप लगा दो, नीचे के ऊपर, ऊपर की साइड। ठीक है, नीचे कब लगाते हैं, ऊपर कब लगाते हैं, ध्यान से समझना। अब मान लो ये डी है, डी को सी से मिला दो, डी को सी से मिलाओ। ठीक है, डी को सी से मिलाओ। अब इसका लंब समद्विभाजक खींचना है, तो डी सी की आधे से अधिक दूरी की थोड़ी त्रिज्या ले लो, आधे से अधिक दूरी ले लिया, थोड़ी कम किया है बस। एक चाप ऊपर लगा दो, एक चाप नीचे। ठीक है, आगे दूरी वही है, न कम किया ना ज़्यादा। डी को केंद्र मानो, किसको? डी को। ठीक है, सॉरी बी, हाँ सॉरी डी को, डी को केंद्र मानेंगे, डी पर रखेंगे नोक। ठीक है, एक चाप ऐसे लगाया और एक चाप नीचे लगाएंगे जो इस प्रकार काटेगा। ठीक है, अब इसी से मिलाते हुए एक रेखा खींचना है हमको दोनों चापों से। ठीक है, तो देखो ध्यान से, थोड़ा ऊपर काटेगी तो ये लाइन और बढ़ाओ पहले। ठीक है, ये लाइन और बढ़ा दो। ठीक है, इसका अब नाम रख दो यहाँ पर एक्स। ये क्या है? एक्स है। अब इस चाप से होते हुए रेखा खींचो। वैसे तीन की जगह अगर चार दिए होते ना जल्दी से मिल जाती, लेकिन तीन सेंटीमीटर दे रखे हैं। ठीक है, तो एक मिनट थोड़ा और आगे तक जाएगा ये। ठीक है, ये देखो आगे और मिलाओ जहाँ पर बिल्कुल काटे इसको। ठीक है, बिल्कुल वहीं पर मिल ही रही है ये। ठीक है, अब ये जहाँ पर मिल गई, क्या करना है उसको, उसको सी से मिलाना है। किससे मिलाना है? सी से। मान लो ये जहाँ पर मिली, इसका नाम दे दो ए। क्या दे दो? ए। ए को सी से मिलाओ, ए को सी से मिलाओ।
और यही हमें त्रिभुज ए बी सी बनाना था, ये जो बना है ना ए बी सी, यही बनाना था, ठीक है। इसकी माप लो एक बार, बी सी कितना है, एक मिनट, बी सी कितना निकला, ये पंद्रह पूरा है, पंद्रह, और यहाँ से पंद्रह और ये पंद्रह, दो सत्रह पॉइंट आठ, और ए सी कितना है, पंद्रह पॉइंट पंद्रह, एक मिनट, पंद्रह
हाँ ठीक। फ़ोन कर रहे थे ना अंदर फ़ोन रखा था तो नेटवर्क नहीं रहता अंदर।
और ये पंद्रह पॉइंट इधर से नापते हैं इसको, ये पंद्रह पूरा है, पंद्रह पॉइंट आठ ये है, ठीक है, पंद्रह पॉइंट आठ ये है, ठीक है। तो मतलब बी डी क्या निकला, पंद्रह पॉइंट आठ, सॉरी सत्रह पॉइंट आठ, तो ए बी, सॉरी गलत बोल रहा हूँ, ए बी, ए बी निकला सत्रह पॉइंट आठ, तो ए बी माइनस ए सी, तो ए बी पर हम रखेंगे सत्रह पॉइंट आठ माइनस ए सी, ए सी निकला है पंद्रह पॉइंट आठ, इसमें से पंद्रह पॉइंट आठ माइनस करेंगे तो कितना आएगा, दो सेंटीमीटर, तो वही निकलेगा, ठीक है। इस प्रकार इसको आपको बनाना है, ठीक है, ध्यान रखना दो सेंटीमीटर का है, थोड़ा लंबा जाएगा ये, ठीक है। चार होता तो छोटा बन जाता, बट इससे मतलब नहीं है, आप ये ध्यान में रखना कि आपको ये सेम होना चाहिए, A B A C minus करने पर दो आना चाहिए, इसमें ए बी बड़ा निकला है, ठीक है। तो ये आंसर नंबर कौन सा हो जाएगा, टू। इस प्रकार आपको बनाना है। तो टोटल दो ही क्वेश्चन थे, कंप्लीट हुए। आई होप आपको अच्छे समझ में आ गया होगा। कहीं पर डाउट है तो कमेंट कर सकते हो, अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हो, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this video and take care.